नेयम ममा मही सव्म्य दुर्वलबा सागराम बरा नही छेयम धर्मेणा शक्रतमपी लक्ष्मना यानि मैं चाहूं तो सागर से घिरिये धर्ती भी मेरे लिए दुर्लब नहीं है लेकि लेकिन अधर्म के रास्ते पर चलते हुए अगर मुझे इंद्र पस्त भी मिले तो मैं स्विकार नहीं करूँगा हम तो अक्सर देखते हैं कि छोटे छोटे लावज में ही कई बार लोग अपने कर्तव्या अपनी शपत को भूल जाते हैं इसलिए आप सभी अपने कारकाल में प्रभु राम की कही ये बात अवश्य याद रखिये साथियों आपका सीधा सरोकार टैक्स विवस्ता से हैं राम राज्य मैं टैक्स कैसे लिए जाता था इस पर गोग स्वामी तुलसिदाजी ने जो कहा है वो बहुत प्रासंगिक है गोश्वामी जी तुलसिदाजी कह रहे हैं बर्सत हर्सत लोग सब कर्सत लखई न कोई तुलसी प्रजासु भागते भूप भानु सो होई अर्थात सूरिय पृत्वी से जल खिंता है और फिर वही जल बादल बनकर वर्शा के रूप में वापस धर्ती पराता है समर्दी बढ़ाता है हमारी टैक्ष ववस्ता भी बैसी ही होनी चाहिए हमारा प्रयास होना चाहिए कि जनता से लिए टैक्ष की पाई पाई जनकल्यान में लगे और वो समर्दी को प्रोसाहिट करे आप अध्यान करेंगे तो इसी प्रेणा से हमने बीते दस वर्सों में टैक्ष सिस्टम में बहुत बड़े रिफॉर्म किये पहले देश में भाती भाती की टैक्ष ववस्ताय थी जो सामान्य नागरी को जल्दी समझ में नहीं आती थी पार धर्सिता के अभाव में इमांदार टैक्ष वेर को बिजने से जुडे लोगों को All right, Prime Minister Narendra Modi there giving an address in Andhra Pradesh. Remember, he's on a two-day visit to the southern states of Andhra Pradesh and Kerala. Currently, he's speaking at the inauguration of the new campus of the National Academy of Customs, Indirect Taxes and Narcotics. And in a short while from now, the Prime Minister will be leaving for Kerala where he will be holding a massive roadshow. We'll keep getting you the latest on the Prime Minister's visit to these two southern states. But right now, let's move on and get you a breaking news that...